तो दोस्तों अगर आप भी पीएम किसान सम्मान निधि के पात्र हैं और आपको भी पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत दो हज़ार रुपये की किस्तें मिल रही हैं, लेकिन दोस्तों इस बार आपका किस्त मिस हो गया है या ग्यारहवीं या बारहवीं किस्त नहीं आई है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने kyc भी करवा लिया है और मेरा जो कि किस्त का पैसा अभी नहीं आया है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपना स्टेटस चेक करना है, आपका kyc कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ है। तो यह जानेंगे किस प्रकार से कि आपका kyc हुआ है या अभी नहीं हुआ है। मोबाइल से ही सारी स्टेप बाय स्टेप गाइडेंस हम आप लोगों को बताएंगे कि किस प्रकार से आप चेक कर पाएंगे कि आपका kyc हो गया है या अभी नहीं हुआ है। क्योंकि दोस्तों ये आप चेक कर लीजिएगा, वरना आपको अगले आने वाली जो तेरहवीं किस्त है वो उसका भी लाभ आपको नहीं मिल पाएगा। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको अपना kyc का स्टेटस चेक करना है। तो स्टेटस कैसे चेक करेंगे, मोबाइल से आप घर बैठे चेक कर पाएंगे। तो दोस्तों लगातार इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। अगर पहली बार चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम आप लोगों के लिए टाइम टू टाइम लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों kyc status check करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल या लैपटॉप में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लीजिएगा। जैसा कि दोस्तों हमने यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है। दोस्तों आप अपने मोबाइल पे क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर सकते हैं। यहाँ सर्च बार में टाइप करेंगे P M Kisan dot G O V dot in, जो कि दोस्तों यह पीएम किसान का ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ पे आपको P M Kisan dot G O V dot in आपको सर्च बार में टाइप कर लेना है और इतना टाइप करने के बाद आप लोगों को सर्च पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप सर्च पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने जो कि इस प्रकार से जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पीएम किसान सम्मान निधि का ऑफिशियल डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों अपने मोबाइल में इस पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे, जैसा कि हम यहाँ पे स्क्रॉल कर रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शंस मिल जाता है ई के वाई सी का। तो आप यहाँ पे ई के वाई सी वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप ई के वाई सी वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हम डिटेल डालने वाले हैं ऐसे व्यक्ति का जिनका अभी kyc नहीं हुआ है। तो ये जब kyc नहीं होता है तो किस प्रकार से इंटरफेस ओपन होता है। तो यहाँ पे दोस्तों हम आधार कार्ड को इंटर करेंगे। यहाँ पे आधार कार्ड नंबर जो कि यहाँ पे फिल करेंगे और यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों इनका अभी kyc कंप्लीट नहीं हुआ है, यानी kyc नहीं हुआ तो नीचे एक बॉक्स ओपन हो गया है। यहाँ पे बता रहा है कि मोबाइल नंबर आप अपना इंटर करेंगे जो आधार कार्ड में आपके रजिस्टर्ड है। तो यहाँ पे एक बॉक्स ओपन हो गया है। तो इनका अभी जो कि kyc कंप्लीट नहीं हुआ है। अब हम बात करेंगे जिनका kyc कंप्लीट हो गया है उनके में किस प्रकार से जो कि दिख रहा है। तो उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे कंप्लीट प्रोसेस देखते रहना है, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आप लोगों को समझना है। तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, फिर से आप होम पेज पे जाएंगे, डैशबोर्ड पे जाएंगे इस प्रकार से और स्क्रॉल करेंगे नीचे की तरफ। तो यहाँ पे ई के वाई सी वाले ऑप्शन पे फिर से दोबारा क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने वही प्रक्रिया फिर आ जाएगी। अब यहाँ पे आप अपना आधार नंबर इंटर करेंगे। आधार नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे फिर दोबारा से क्लिक करेंगे। जैसे दोबारा से क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से एक पॉपअप ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे बताया गया है कि e K Y C is already done. तो ये समझ लीजिए कि इनका पहले से kyc हो चुका है, ऑलरेडी डन है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपना भी चेक कर सकते हैं इसी प्रकार से, क्योंकि दोस्तों पहले में हमने बताया था कि जिनका kyc नहीं हुआ है तो उनका नीचे पॉपअप ओपन हो गया था मोबाइल नंबर इंटर करने के लिए।
और इनका हो चुका है तो इनके में बता रहा है ई के वाई सी जो कि ऑलरेडी डन। तो इस प्रकार से आप भी अपना स्टेटस चेक कर पाएंगे। तो दोस्तों I hope, मैं आशा करूंगा यह जानकारी आप लोगों के लिए हेल्पफुल कुछ रही होगी। अगर फिर भी मन में सवाल है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो जय हिंद, जय भारत।